ब्रिगेडियर नवाज, आर्मी चीफ का उनसे मिलने के लिए पहुंचना, इसको किस तरह से देखें?
देखें,
क्योंकि अभी तक यही बताया जा रहा था कि आर्मी ने हाथ खींच लिए हैं, विपक्ष को कहा है आपको जो करना है करो, लेकिन आज अगर वहां पर आर्मी चीफ जा रहे हैं तो क्या संकेत देने की कोशिश है, क्या बोला जा रहा है? ठीक है,
हमारा उनसे कारोबार भी होता है, लेकिन ये बात नहीं है। और सेकंड, ये जो फौज ने एक डिसाइड किया कि जी हमने आप किसी को सपोर्ट नहीं करना, पॉलिटिशियन खुद फैसला करें, चाहे opposition है गवर्नमेंट, और एग्जैक्टली आर्मी ने किया, opposition ने इसलिए कोई पॉइंट नहीं दिया कि फौज ने या इस्टेब्लिशमेंट ने किसी को टेलीफोन किया है।
हाँ
Now it is up to politician to decide. एक जमहूरी तरीका है, अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कामयाब होता है, I think there is always a democratic way कि नई गवर्नमेंट आएगी, वो चलाएगी। imran khan opposition बैठते हैं, क्या करते हैं, ये उनका और उनकी पार्टी का मसला और फैसला।
जी, मेजर जनरल मेस्टन, इसको क्या समझे, जुमला या चुटकुला?
<laughs> चुटकुला नहीं है, जुमला ही है,
जो ब्रिगेडियर हैरिस नवाज सुना रहे हैं, जुमला है या चुटकुला है इनका?
ये बिल्कुल जुमला है।
अंजना, जैसे जनरल शंकर ने बोला, ये बिल्कुल जुमला ही है। और जिस प्रकार चीजें चल रही हैं इसमें साफ जाहिर है कि जनरल शंकर ने भी बहुत क्लियरली बोला है कि, और मेरा भी जो तजुर्बा है अफगानिस्तान में रह के pakistan आर्मी के बारे में मैंने बहुत क्लोजली वहाँ समझा है। वहाँ पर pakistan आर्मी शुरू से ही सुप्रीम रही है और वो रहेगी हमेशा। और आज भी आप साफ देख लिए, चाहे वो इनवाइटेड हैं जनरल बाजवा और DG ISI मतलब जनरल अंजुम, वो भी वहां पर गए हैं। वो तो हैरानी की बात है कि उनका इसमें क्या रोल है। आप कभी कल्पना कर सकते हैं कि भारत में ऐसा माहौल हो रहा है कि हमारे आर्मी चीफ और DG military intelligence या DG DIA defence intelligence agency राष्ट्रपति के पास जा रहे हैं या प्रधानमंत्री के घर पे जा रहे हैं, ये तो होता ही नहीं है। तो ये साफ जाहिर है।
इसीलिए जनरल मेस्टन, इसीलिए मैंने कहा था कि चुटकुला है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि कोई दखल अंदाजी नहीं होती सेना की।
अब प्राइम मिनिस्टर बुलाएगा तो वो जाएंगे नहीं, आप बताइए मुझे।
अब नहीं, वो चाहे वो बुलाए हैं, मेरे को तो अभी साफ लगता है कि ये जो इसमें वो गए हैं, मेरे ख्याल बुलाए नहीं गए, वो गए होंगे। और इसका कारण ये होगा क्योंकि अभी शायद वो उनको फोर्स करेंगे प्राइम मिनिस्टर को कि अभी आप डिग्निटी रखते हुए इस ऑफिस की आप रिजाइन करिए, मेरे को तो वही लगता है। और दूसरा शायद वो एक और चीज बोल रहे हैं बार बार कि मेरे पास एक ट्रम्प कार्ड है, कोई लेटर है, वो मैं दिखाना चाहूंगा। तो हो सकता है अभी DG ISI और आर्मी चीफ जाके बोलेंगे कि वो क्या चीज है, वो कौन सी टॉप सीक्रेट लेटर है जो आप अभी इतने दिन से बोल रहे हैं, प्रेस के सामने भी आपने बोल दिया, नेशन के सामने बोल दिया है, अभी तक आपने वो दिखाया नहीं है। और PTI के प्रवक्ता है वो बता सकते हैं अभी तक क्यों नहीं वो निकल रहा है। तो इसीलिए हो सकता है DG ISI और आर्मी चीफ गए हैं ये जानने के लिए ये लेटर है क्या, ये मसला है क्या।